नमस्कार, मेरा नाम प्रफेसर सुनील राय अगरवाल है, मैं एक्योप्रेशर, एक्योपंचर, कलर थरेपी, सुजोड और अगरवाल इनर्जी कॉंसेप्ट का इन्वेंटर हूँ, अगरवाल इनर्जी कोंसेप्ट को मैने इंवेंट किया है, और इस चीज को इस तरह से regional meridian है उनके उपर color को कैसे apply करना है और उस colors के उपर अच्छे से अच्छा result कैसे लेना है इस चीज के उपर मेरी classes भी होती है online classes है जिनको मैं अगरवाल energy concept and color therapy के नाम से लोगों को training देता हूँ अभी तक मेरे पांच-छे ग्रूप इस ट्रेनिंग को ले चुके हैं और आगे भी बहुत सारे लोगों का रेजिस्टेशन है इसमें जो बाहर के लोगों ने रेजिस्टेशन कराया है उसमें इरान से लोगों ने इरान से कुछ कंडिडेट्स ने आया है कुछ कंडिडेटर म बारे में जो की आजकल बहुत common problem है लेडिस के अंदर ये problem है गल्स के अंदर ये problem है और जितने भी लेडिस हैं उन सब के अंदर इस तरह की problem जो है बहुत ज़्यादा common होती जा रही है menstrual circle के disturbance होना menstrual cycle में pain होना और menstrual cycle का कम होना या blood के साथ clotting आना या blood के अंदर जो है brown color का dark color का blood आना या आपके period के साथ में breast के अंदर swelling आनी इस तरह की बहुत सारी common problems है या फिर कई लोगों को periods आने से पहले जो है lower abdomen में बहुत जादा severe pain होना start हो जाता है और वो जब तक bleeding आके complete नहीं हो जाते हैं तब तक वो उनकी जो है वो problem continue रहती है तो इन सब चीजों को ध्यान में देखते हुए मैंने कुछ points को points को select किया है और उन points के selection से जो है मेरे को बहुत अच्छे results मिले हैं और उन results को मैं time to time जो है बहुत सारे patient के साथ बहुत सारे platform के उपर उसको मैं share भी कर सका हूं कि उनको मैं share कर चुका हूं तो इस तरह कि जो भी problem होती है अभी latest ही किसी lady का मेरे को phone आया था उनको जो है प्रेस्ट के अंदर swelling आ जाती है swelling आती है और उसके साथ pain आता है तो फिर उनको मैंने जो है तीन पॉइंट भीजे थे जो कि यह जो periods की problem है यह blood के साथ related है और blood जो है हमारा liver के साथ involved है liver जो है blood का circulation करता है और spleen जो है blood को store करती है और उसमें white cells और RBC और WBC को increase करती है उसको balance करती है तो periods की menstrual cycle की जो problem है यह only due to liver problem है और liver की meridian अगर आप जाके देखेंगे TCM में यह growing region के पास से पास होती है जो हमारे reproductive organs है उसके पास होती पास से जाती है और वहां पर liver 10 का points आता है liver 10 का point आने का मतलब यह हुआ कि liver की जो energy है या liver की जो meridian है वो इस area के पास से जा रही है और इस area को वो control करेगी इसी principle के ऊपर मैंने तीन point select किये हैं liver 2 liver 5 और liver 8 liver 2 जो है liver 2 liver की heat का point है यह यहाँ पर आता है liver 2 जो है liver के heat का point है और यह यहाँ पर आता है आप लोग इसको अराम से देख सकते हैं इसके बाद liver 5 है liver 5 जो है यह point यह point यहाँ पर आता है यह वाली आपकी middle finger है इस जगा पे यह liver 5 का point आता है यह liver की hotness का point है इसके बाद यह point जो आता है यहाँ पर एक middle के बीच में आता है यह liver meridian का point है liver 8 यह liver की coldness का point है लेकिन हमको जो periods है उसके अंदर blood का flow बढ़ाना है और उसकी energy को बढ़ाना है ताकि जो भी तीन दिन का circle है वो easily और comfortably complete हो सके जिनको periods related pain की problem है या दोसरी तरह की problem है कि cycles जो है पूरे अच्छी तरह से खुल कर नहीं आते हैं तो ऐसे लोगों के लिए इन तीन points के उपर liver 2, liver 5 और liver 8 इसके उपर अगर आप लोग red color लगाएंगे तो आपकी जो है हर तरह की problem जो है liver later solve हो जाएगी यह तो उनके लिए एक protocol हुआ जिनको की liver periods जो है कम आते हैं और कम आते हैं या delayed आते हैं या blood जो है वो proper नहीं आता है flow proper नहीं आता है उसके अंदर smell आती है बदभू आती है plotting आता है तो it means we have to clear the entire system of the body तो उसको clear करने के लिए हम liver के heat को tone करते हैं liver की hotness को tone करते हैं और liver की coldness को tone करते हैं लिवर की coldness को sedate करते हैं ताकि liver का ठंडा पन है वो कम हो जाएगा और liver के अंदर जब heat बढ़ेगी तो blood का circulation बढ़ेगा और वो cycle का system है वो increase होगा और clear हो जाएगा इसके बाद दूसरी situation आती है कि आपका periods आते ही नहीं है periods बिलकुल आते नहीं है उस case में भी ये वाले points जो है ये बहुत अच्छा काम करते हैं इन तीनो points को उपर आप red color लगाएंगे immediate आपको relief मिलेगा और ये वाली case history जो है किसी patient को मैंने share की थी उन्होंने जो है उसके उपर feedback दिया कि इन points को लगाने के बाद जो है उनकी date 15 तारिक को थी 15 के बज़ाए 10 को ये उनको आ गया और उसके बाद भी 3 दिन तो बहुत अच्छा रहा है और उस चीज को आप जाके मेरे facebook page के उपर मेरा facebook page जो है सुनिल राय अगरवाल के नाम से है उसके उपर आप पूरी protocol और उसका details और सारी कुछ आप देख सकते हैं ये तो एक condition होगी जिनको periods नहीं आते हैं और दूसरी condition ये है कि जिनको periods आते हैं लेकिन बहुत painful periods होते हैं उनको बहुत दर्द होता है इस तरह की problem आती है तो ऐसे में cramps आते हैं जिसको menstrual cramps बोलते हैं तो इस type के अगर कोई problem आती है तो उसके लिए आपने कुछ नहीं करना है ये जो तीन पॉइंट आप देख रहे हैं यहाँ पर यह जो तीन पॉइंट आप देख रहे हैं लीवर टू और फाई टीवर टू फाई एट इसके ऊपने ऊपर आपने जाकर सीधा सा black color लगा लगेना है वहाँ पर black color लगेगा अगर आपको painful period आते हैं बहुत ज्यादा flow आता है excessive flow आता है और बहुत से लोग मेरे को इस बारे में पूछते रहते हैं sir periods की protocol दीजिए यह problem है इस तरह की problem है तो उस चीज को solve करने के लिए मैं अपना YouTube को पर वीडियो डाल रहा हूँ आप YouTube के उपर मेरे वीडियो देखिए YouTube को लाइक करिए मेरे चैनल को response को उसको लाइक करिए चैनल को और उसके बाद जो icon button है उसको जाके bell करिए ताकि मैं आपको लोगों के जादा से जादा अच आपका इस बारे में क्या सोचना है अगर कोई भी किसी की और भी तरह की problems है वो मेरे से independently जो है मेरे मोबाइल नंबर के उपर discuss कर सकते हैं मेरा मोबाइल नंबर आप लोग नोट कर सकते हैं या वीडियो को देखके नोट कर लिजेगा 9717380071 और दूसरा मेरी online classes होती है उन classes क भी आप लोग जॉइन कर सकते हैं और उन classes में कैसे treatment करना है पूरा basic fundamental से मैं आपको समझाता हूं TCM meridians को मैं पूरा समझाता हूं और TCM meridians मैं वो नहीं समझाता हूं आपको जो Chinese अकुपंचर के हिसाब से हैं कि आपने अगर digestion system में problem है तो आपने यहाँ पर जाके चार निडल लगा लेनी हैं मेरा concept वो नहीं है मेरा concept है कि आपने जो चार निडल या तीन निडल या निडल मैं कभी prescribe नहीं करता हूं मैं क सारी उनका कोई side effect नहीं है कोई किसी को license के जोट नहीं है क्योंकि TCM में आप acupuncture करते हो आप body के अंदर निडल डालते हो इस करके आपको एक के पास acupuncture हो acupuncture का certificate होना है is a must लेकिन यहाँ पर आप जितना भी काम कर रहे हो सारा superficial level पे कर रहे हो आप कोई medicine नहीं दे रहे हो आप पोई उसके body के अंदर inject नहीं कर रहे हो आप कुछ नहीं कर रहे हो आप केवल skin के उपर काम कर रहे हो और skin के उपर भी जो काम कर रहे हो आपका metaphysical और super metaphysical के ऊपर top treatment दे रहे हो इसकंट करके उसके body के ऑरगन के ऊपर direct कोई relation भी नहीं है कि कोई आपको claim कर सकता है कि प्रेस किया था, इस कारण मेरे को ये प्राबलम हो गई, तो उस चीज से भी आपके safety और security पूरी है, अगर आप मेरे इन courses को follow करते हैं, तो आप मेरे courses को join करिए तो जादा से जादा आपको, इसका knowledge होगा आपसे जादा से जादा फैदा उठा पाए तुरिये तो,